करोना जादा बढ़ रहा है वो थे गुजराथ, महराष्ट्र, केरिला, करनाटका, तमिलनाडू और तेलिनगाना उसमें दिल्ली नहीं था तो उन छे स्टेट्स में करोना जादा बढ़ रहा है उनको special हिदायते दी गई थी, आप थोड़ा सा ध्यान रखिए लेकिन हमने अपनी तरफ से, क्योंकि दिल्ली में अगर हम देखें तो 15 मार्च को लगबग 42 केस थे, जो डेली केस आते हैं ये बढ़के 15 दिन के अंदर 30 मार्च को 295 केस हो गए तो ये सडन जम्प जो है, ये थोड़ा सा पहले ही हमने इसको समझने की कोशिश की है कि ये क्यों बढ़ रहा है तो 30 मार्च को कल की डेट में 295 केस थे, एक्टिव केस अभी तक के हो गए हैं 932 और टोटल टेस्ट जो हमने कल किये थे, वो थे 2363 वैसे अभी कोई चिंता की बात नहीं है, 295 केस है, लेकिन हम समय रहते हैं जो भी स्टेप्स उठाने की ज़रूरत है वो उठा रहे हैं अभी तक टोटल तीन डेट्स हुई हैं उनमें दो डेट्स परसों हुई थी और एक डेट्स और चार-पांच दिन पहले हुई थी ये तीनों डेट्स वो हैं जिसमें साइड डिसीज, कोमॉर्बिडिटी जो है, वो बहुत सीवियर थी तीनों केसे में तो ऐसा अनुमान है कि डेथ को मॉर्बिडिटी की वज़े से हुई है और शायद करोना इंसिडेंटल था पर ये कहा नहीं जा सकता तो जैसे एक केस है जिसमें किड्नी का ट्रांस्प्लांट हुआ था वो दो-तीन महीने से हॉस्पेटल में एड्मिट था और उसकी डेथ हो गई तो ये कहना कि वो करोना से डेथ हो गई ये थोड़ा शायद गलत होगा लेकिन ये फैक्ट है कि तीन केसिज ऐसे डेथ हुई है जिनको करोना था इन तीन में से दो दिल्ली के बाहर के रहने वाले थे अभी इस वक्त जितने भी हमारे केसिज पॉजिटिव आते हैं हंड़एड पार्सेंट की हम जिक नुम सेक्वेंशिंग करा रहे हैं उसका हमारा मकसद यह कि अगर अगर कोई भी नया वेरियंट अगर निकल के आये तो हमारे को पहले से पता सब चल जाने कि कहीं कोई चिंटा का विशे तो नहीं है तो 100% cases की genome sequencing करा रहे हैं इस वक्त जो सब सब predominant variant आ रहा है वो है XBB 1.16 लगब 48% cases में यह वाला variant है और जो बाकी भी हैं उनमें भी इसी variant के कुछ-कुछ sub-variants हैं इस variant की तीन qualities हैं यह वाइडल बहुत तेजी से हो रहा है बहुत तेजी से फैल रहा है लेकिन यह सीवियर नहीं है बिल्कुल भी ना तो इसमें कोई तेज सिम्टम्स हैं और ना ही इसमें ज्यादा hospitalization की जरूरत है और ना ही इसमें deaths की ज्यादा चिनता है तो severity इसकी कम है लेकिन evasion to immunization है कि अगर आपने वैक्सिन भी लगवा रखा है तो यह उसका उसकी परवा नहीं करता है यह उसके पावजूद भी इंवेड कर जाता है एक जो हम लोग दिल्ली में कर रहे हैं कि इस सीवेज जो है उससे हम advance में पता करने की कोशिश करते हैं कि कहीं कोरोन तो नहीं आ रहा तो मिड फेबरोरी तक जितने हम सीवेज के साथ-आठ जगे से पूरी दिल्ली में सेंपल उठाते हैं सीवेज के और उनको टेस्ट करते हैं पहले अगर कोरोन आता है तो पहले सी सीवेज में करोना डेटेक्ट होना चालू हो जाता है मिड फेबरेरी तक जीरो कंप्लीटली पूरे दिल्ली में नेगेटिव था उसके बाद से धीरे-धीरे पॉजिटिव कुछ-कुछ सेंपल में आना चालू हुआ और पिछले पंदरा दिन में अभी सीवेज में पॉजिटिव इसके वो निकल के आ रहे हैं हमारी इसको लेकि पूरी तैयारी है वैसे तो कोई भी चिंता करने की दूट नहीं है बहुत कम अभी केसे हैं और कोई सिव क्यों भी हैं 7,986 बेट्स हैं जिसमें से 66 बेट्स के वर उक्यूपाइड है और 66 आटी PCR के टेस्ट करने की हमारे पास सफिशन्ट ख्शमता है लगबग 4000 टेस्ट हम सरकारी लैब्स में करने के लिए हमारे पास ख्शमता है और प्राइवेट लैब्स में तो एक लाग से ज ज़्यादा अच्छा रहा 18 प्लस की कैटेगरी में तो लगबग सबको वैक्सिन लग चुकी है और 18 से निचली उसमें आए तो फस्ट डोस सबको लग चुकी है सेकिंड डोस भी 85 परसेंट के लगबग लोगों को लग चुकी है हमें बस सफिशन्ट एंबुलेंस है सफिश ऑक्सिजन स्टोरेज की कैपैसिटी है 26 मार्च को हम लोगों ने 38 सरकारी दिली सरकार के हॉस्पिटल्स की खुद बखुद एक मौक ड्रिल की थी कि बाईचान सगर हो जाए तो और इसमें जितने मानली जो कोई एकुप्मेंट काम नहीं कर रहा था ऑक्सिजन वाली अविल इसके उपर दिली सरकार एक कैमपेंग चलाएगी अब एक मीडिया कैमपेंग चलाया जाएगा लोगों को करोना के बारे में जागरूख करने के लिए और एhtiyat बरतने के लिए कि कोवीड अप्रोप्रियेट बिहेवियर फॉलो किया जाए एरपूर्ट के उपर दो परसें प्रचेंजर्स को रेंडम टेस्टिंग की जा रही है और जितने भी दिली सरकार के हॉस्पिटल्स हैं सब को बोल दिया गया है कि आइसोलेशन वाड्स को ना पेशेंट्स के लिए रखें कहीं ऐसा नहों कि किसी को बहुत सीरियस माली आयल बीसे सब्सक्राइब किडिनी ट्रांस्प्लांट वथ को को रोण ओगया हाव उसको करोना वाले हस्पिटल्स में नहीं लिए जाएंगे हम वहहीं पे अगर आइसोलेशन बंड होगा तो वहीं पर उसको एक अलग वाड में कर देंगे तो उसका करोना का किडिनी का भी उसको तुरंत मास दे दिया जाता है उनको 100% उनके टेस्ट किये जा रहे हैं और जितने influenza वाले लाइक symptoms वाले patients हैं उनको 5% उनके random टेस्ट किये जा रहे हैं तो overall दिली में लोगों को घबराने की जरूर्ट नहीं है सरकार पूरी तरह से नजर रखे होए और सरकार पूरी तरह से किसी भी eventuality को face करने के लिए तैयार है सर्थ बूस्ट का क्या status है क्या अब बहुत का होगा है तो बहुत आले जाला है लिकि आप बहुत का होगा है हम जितने भी जिनको भी सारी पेशेंट्स हैं जो कि influenza like symptoms हैं इस तरह की सांस की बिमारी है उनको हम सब को वो कहेंगे कि आप मास्क लगा के रखिए लेकिन अभी केंद्र सरकार की तरफ से कोई guideline नहीं है और जैसे-जैसे केंद्र सरकार guide करीगी हम उस पर steps लेंगे अगर ऐसी कोई जरूरत होगी तो हम समय समय पे करते रहेंगे we are recommending masks to those who have respiratory disease like SARI, AILI etc Airport पे 2% कर दी है जरूरत पढ़ेगे तो बढ़ाएंगे विकोज यह सारी चीजे जो भी हम करना है सबसे जादा expertise केंद्र सरकार के पास है and we look up to the central government for giving guidelines from time to time जैसे जैसे केंद्र सरकार हमें गाइड करेगी हम उसको पूरी तरह से follow करेंगे उसको आपको याद होगा कि disaster management से अलग कर दिया गया था covid को so now this is not being monitored by DDMA और NDMA thank you तो दिल्ली के मुक्षमंत्री अर्वन किर्जबाल ने press conference की है और जो जानकारी उन्होंने दी है मोटी तोर पर आपको बता रहे हैं उन्हें का नया variant तेजी से फैल रहा है लेकिन जो नया variant है वो खतरनाक नहीं है और जितने भी positive cases आ रहे हैं दिल्ली सरकार सभी की genome sequencing करवा रही है ताकि covid के exact जो आपडेड वाइरस होता है उसको लेकर जानकारी हासल की जासके इसके अलाव जो मुख्मंत्री ने बताया है बिल्ली के तमाम दिल्ली सरकार का दीन आने वाले जो अस्पाटाल हैं उन अस्पाटालों को तयार रहने को कहा गया है विवस्ताएं वहां पर मुकंमल है अस झाल झाल